ज्योतिष और द्वारका sharda peeth के शंकराचार्य swami swaroopanand saraswati का रविवार को निधन हो गया। उन्होंने निन्यानवे साल की उम्र में मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर के परमहंसी गंगा आश्रम में दोपहर साढ़े तीन बजे अंतिम सांस ली। शंकराचार्य swami swaroopanand saraswati के निधन पर शोक की लहर है। सोमवार शाम पांच बजे उन्हें आश्रम में समाधि दी जाएगी। वह लंबे समय से बीमार चल रहे थे। swaroopanand saraswati को हिंदुओं का सबसे बड़ा धर्मगुरु माना जाता था। वह आजादी की लड़ाई में भाग लेकर जेल भी गए। उन्होंने राम मंदिर निर्माण के लिए लंबी कानूनी लड़ाई भी लड़ी। हाल ही में उनका जन्म दिवस मनाया गया था। swami swaroopanand saraswati का जन्म 2 सितंबर 1924 को मध्य प्रदेश के सिवनी जिले में जबलपुर के पास दिघोरी गांव में ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उनके माता-पिता ने इनका नाम पोथी राम उपाध्याय रखा था। महज 9 साल की उम्र में उन्होंने घर छोड़ धर्म की यात्रा शुरू की थी। इस दौरान वह उत्तर प्रदेश के काशी भी पहुंचे। यहां उन्होंने ब्रह्मलीन स्वामी करपात्री महाराज वेद वेदांग शास्त्रों की शिक्षा ली। यहां वह वो वक्त था जब भारत को अंग्रेजों से मुक्त करवाने की लड़ाई चल रही थी। शंकराचार्य स्वरूपानंद द्वारका के पीठ के शंकराचार्य थे। हिंदुओं का सबसे बड़ा धर्मगुरु इन्हें माना जाता था।